दोस्तों नमस्कार। दोस्तों अगर आप 40 की उमर कुपार कर गए हैं और अगर आप 25 के उमर जैसा दिखना चाहते हैं तो कुछ नियम आपको गाट बांद लेने चाहिए। ये वीडियो इसी के बारे में है। आज मैं इस वीडियो में कुछ ऐसे नियम आपको बताऊंगा जिससे आप अपनी उमर से बहुत जादा यंग दिखेंगे और आपके स्वास्त में बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। दोस्तों ये नियम बहुत ही आसान हैं लेकिन कुछ लोग इन नियमों की बजाए दवाओं के भरोसे अपनी जिन्दगी काटते हैं या किसी भी वीम हलका गर्म पानी पीएं। सुबह उठते सबसे पहला काम आपको ये करना है कि हलका गुणगुना पानी या गर्म पानी आपको पीना है। दोस्तों ये सबसे सुनहरा पीरियड होता है आपके शरीर का जब रात भर आपके शरीर ने रिपैर का काम किया होता है और बहुत सा इससे आपका पाचन दुरुस्त रहेगा साथी साथ टॉक्षिंज के बाहर निकल जाने के कारण आपका स्किन यंग और तेज युक्त दिखने लगी गर्म पानी पीने से जो फायदे होते हैं उनकी लिस्ट बहुत लंबी है इसलिए मैं अगले नियम की ओर चलना चाहूंगा दोस्तो अगला नियम यह है कि जब भी आप खाना खाएं तो खाना खाने के तुरत बाद पानी नापते हैं दोस्तो बहुत सारे लोग जैसे ही खाना खाते हैं खाना खाने के तुरत बाद एक गलास पानी पी लेते हैं लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जब आप खाना खाने के पच नहीं पाता इसलिए अगर आपको पानी पीना ही है तो खाना खाने के कम से कम 45 मिनट बाद या एक घंटे बाद पानी पीए तब तक आपका पाचन ठीक धंग से हो जाएगा दोस्तों अगली चीज़ यह है कि खाना खाने के बाद बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है और खास कर जब वो लोग नौन वेज़ खाते हैं तो बहुत सारे लोग कोल्ड रिंग्स का सेवन करते हैं उस पे उन लोगों का तरक ये होता है कि इसको पीने से हमारा खाना जिस्ट हो जाएगा जिबकि ये सरासर गलत है जब आप खाना खाने के बाद कोल्ड रिंग्स पीते हैं तो ये आपके सरीर में एसीडीटी को बढ़ा देता है साथी साथ ये आपके डैजिस्टिव जूसस से भी इंटरफेर करता है तो ये बुरी आदित भी आप खाना खा तुरत बाद नहाना भी बिल्कुल गलत है दोस्तों अगर आप खाना खाने के तुरत बाद नहाते हैं तो मैं बताता हूँ कि आपके शाथ क्या होता है जब आप खाना खाते हैं तो उसके बाद आपके शरीर का सारा ब्लड सर्कुलेशन आपके पेट के इर्द गिर्द दो खाने के कारण आपके शरीर की ठंडक को गर्मी देने के लिए आपके यही शरीर का blood flow जो पेट के इर्दगरत रहना चाहिए था वो शरीर के हर हिस्से में जाने लगता है तो जो essential blood flow खाने को पचाने के लिए जरूरी था वो आप छीन लेते हैं और इससे खाना पचने में बह खाना खाने के तुरत बाद बहुत सारे लोगों को सोने की आदत होती है रात को जब वो खाना खाते हैं खाना खाने के बाद तुरत वो बिस्तर पे चले जाते हैं आपका शरीर weight gain तब करता है जब वो जादा calories लेता है और कम calories खर्च खरता है लेकिन अगर आप खाना खाने तुरत बाद विस्तर पचले जाते हैं तो आपके शरीर को वो चांस नहीं मिल पाता extra calories burn करने का, extra calories घर्च करने का इसलिए खाना खाने के कम से कम 2 घंटे बाद ही सोने जाएं या यू कहिए कि सोने के कम से कम 2 या 3 घंटे पहले खाना खालें लेट नाइट खाना खाना एक बहुत ही बुरी आदत है जिसके कारण आपका वजन बढ़ता है दोस्तों ये था हमारा वीडियो अगर आप इन कुछ नियमों को गाठ बांत लेंगे तो आप अपने स्वास्त का और अपने लुक्स का काया कल्ब कर लेंगे अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें ताकि मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए बनाता रहूं बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों